दोस्तों, career point YouTube चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि manav sampda पर आप छुट्टी किस तरह से ले सकते हैं। तो छुट्टी लेने के दो तरीके हैं, आप manav sampda की वेबसाइट से ले सकते हैं या इसके लिए एक ऐप होती है msthapna ऐप। दोस्तों, manav sampda पोर्टल लॉगिन करने के दो तरीके हैं। आप गूगल क्रोम या किसी भी वेब ब्राउज़र पर जाकर E H R M S dot U P S D C dot G O V dot in पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपको जो है इस तरह का पेज ओपन होगा जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो सबसे पहले हम E H R M S login पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही ये यूज़र लॉगिन पेज ओपन हो जाता है। इसमें हम डिपार्टमेंट सिलेक्ट करेंगे। जैसे मान लो आपका डिपार्टमेंट बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट है तो बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट हमने सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद यूज़र आईडी, पासवर्ड, उसके बाद कैप्चा दिया है, कैप्चा फिल करेंगे। उसके बाद नीचे लॉगिन का ऑप्शन है तो लॉगिन पे क्लिक करेंगे। इस तरह से आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। अगर आपके पास यूज़र आईडी एंड पासवर्ड नहीं है, मतलब आपकी अगर नई ज्वाइनिंग है, तो आप यूज़र आईडी एंड पासवर्ड अपने बीआरसी से संपर्क करके ले सकते हैं।
दोस्तों, अगर आप msthapna ऐप से छुट्टी लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको msthapna ऐप इंस्टॉल करनी होगी प्ले स्टोर से। तो हम प्ले स्टोर पर msthapna टाइप करते हैं। msthapna टाइप करते ही बहुत सारे ऑप्शन सामने आएंगे। तो हमें जो सबसे ऊपर ये ग्रीन आपको टिक दिख रहा है msthapna, इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही इस तरह का इंटरफेस आता है। चूँकि हमारे मोबाइल में ये पहले से इंस्टॉल है इसलिए ओपन करने का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपके मोबाइल में ये पहले से नहीं है तो वहाँ पर आपको इंस्टॉल करने का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। अब हम इस ऐप को ओपन करते हैं। ओपन करते ही सबसे नीचे लिखा आता है वेलकम कंटिन्यू टू लॉगिन। तो हम यहाँ से इसे कंटिन्यू करते हैं। कंटिन्यू करने के बाद में हमें अपना डिपार्टमेंट सिलेक्ट करना है। यहाँ पर बहुत सारे डिपार्टमेंट हो सकते हैं, जैसे बेसिक एजुकेशन, मेडिकल, राज्य, ऑल अदर डिपार्टमेंट हो सकते हैं। हमारा डिपार्टमेंट बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट है तो हम यहाँ से बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद enter your E H R M S user I D, तो हमारी जो E H R M S user I D है उसको हम फिल करते हैं। उसके बाद पासवर्ड, हम अपना पासवर्ड एंटर करते हैं।
नेक्स्ट है I am not a robot, मतलब ये ये ऐप जो है क्रॉस चेक करती है कि कहीं आप रोबोट तो नहीं है। अब ये ऐप अपडेट हो चुकी है। इससे पहले जब ये ऑप्शन आता था तो हम यहाँ पर क्लिक करते थे तो बहुत सारी बाइसिकल्स या कार्स या ट्रैफिक सिग्नल इस तरह की बहुत सारी पिक्चर्स होती थी जिसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न क्रिएट होता था। कई बार लॉगिन करने में परेशानी होती थी। अब ये ऐप अपडेट हो चुकी है तो अब यहाँ पर बहुत इजी ऑप्शन आता है। आप देखिए कितना इजी है। हम यहाँ पर क्लिक करते हैं I am not robot पे। क्लिक करने के बाद ये हमसे मालूम कर रहा है सिक्स प्लस एट, तो कितना इजी है, हम एंटर कर सकते हैं सिक्स प्लस एट फोर्टीन। यहाँ से हम वेरीफाई करते हैं इसे, ये एकदम से वेरीफाई हो गया। वेरीफाई करने के बाद यहाँ से हम इसे सबमिट कर देते हैं, सबमिट टू लॉगिन।
सबमिट करने के बाद यहाँ पर तीन ऑप्शंस आते हैं। सबसे पहले leave management, second salary slip, third service book. अभी सेकंड और थर्ड ऑप्शन काम नहीं कर रहे हैं। जो फर्स्ट ऑप्शन है लीव मैनेजमेंट, इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है न्यू पेज ओपन होता है। तो इसमें सबसे ऊपर ऑप्शन है select oblique change reporting officer, second है अप्लाई फॉर लीव, थर्ड है चेक स्टेटस, फोर्थ है व्यू लीव रिक्वेस्ट, फिफ्थ है चेक लीव बैलेंस। मतलब यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, उसका स्टेटस देख सकते हैं, आप लीव रिक्वेस्ट देख सकते हैं, अपनी बैलेंस लीव भी चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जो है रिपोर्टिंग ऑफिसर सिलेक्ट करना है। अगर आपने रिपोर्टिंग ऑफिसर पहले से सिलेक्ट कर रखा है तो आपको दोबारा सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम लीव ले रहे हैं तो आपको रिपोर्टिंग ऑफिसर सिलेक्ट करना पड़ेगा। हम यहाँ पर रिपोर्टिंग ऑफिसर पे क्लिक करते हैं। रिपोर्टिंग ऑफिसर पे क्लिक करते ही सबसे पहले हमें अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना होता है। उसके बाद सिलेक्ट लेवल, सिलेक्ट लेवल में सबसे नीचे दो ऑप्शन हैं, एक स्कूल्स का है और एक ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर। अगर आप अपने हेड को रिपोर्टिंग ऑफिसर बना रहे हैं तो स्कूल सिलेक्ट करेंगे, अगर आप ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर को रिपोर्टिंग ऑफिसर बना रहे हैं तो ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर हम ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर सिलेक्ट करते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आता है सिलेक्ट ऑफिस। तो अब हमें अपना ऑफिस सिलेक्ट करना है, जो भी हमारा बीआरसी कार्यालय होगा। तो हमने अपना सिलेक्ट कर लिया।
अब यहाँ पर उस कार्यालय के सारे एम्प्लॉयज़ के नाम आ जाएंगे, तो उसमें से एम्प्लॉयज़ सिलेक्ट करना है। तो हमने अपना ऑफिसर को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद नीचे कंफर्म कर दिया है, कंफर्म रिपोर्टिंग ऑफिसर पे क्लिक करते ही उसके बाद मैसेज आता है, are you sure you confirm Sunil Kumar as your reporting officer for leave. तो कंफर्म कर देते हैं हम यहाँ पर। कंफर्म करने के बाद कंफर्मेशन मैसेज आता है, Sunil Kumar has been confirmed as your reporting for leave, please log in again. मतलब यहाँ पर जो है कंफर्मेशन के बाद में यहाँ से ये लॉग आउट हो जाता है, फिर दोबारा हमें लॉगिन करना पड़ता है। तो ओके पे क्लिक करते हैं हम। ओके पे क्लिक करने के बाद में ये लॉग आउट हो गया। अब यहाँ से हम दोबारा सिलेक्ट करते हैं, select department, basic education department. यहाँ पर हम अपनी आईडी एंटर करते हैं, पासवर्ड एंटर करते हैं। उसके बाद ये I am not robot पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर है nine into three, nine multiply three, ये वेरीफाई हो गया। उसके बाद यहाँ पर हम सबमिट पे क्लिक करते हैं। सबमिट करते ही हमारी आईडी लॉगिन हो जाती है। अब हमें लीव के लिए अप्लाई करना है। तो यहाँ पर जो पांच ऑप्शन हैं उसमें सेकंड ऑप्शन है अप्लाई फॉर लीव। तो अप्लाई फॉर लीव पे क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही सबसे ऊपर रिपोर्टिंग ऑफिसर का नाम लिखा होता है। हम यहाँ से चेक कर लेंगे कि हमारे रिपोर्टिंग ऑफिसर यही हैं। उसके बाद लीव टाइप्स पे हम क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर भी ई एल सी एल बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो हमें यहाँ पर कैजुअल लीव लेनी है, तो कैजुअल लीव पे क्लिक करते हैं। उसके बाद फ्रॉम में किस डेट से आपको छुट्टी लेनी है, मान लो हमें तीस तारीख की छुट्टी लेनी है तो तीस पे क्लिक करते हैं। टू में भी तीस तारीख आएगा क्योंकि हमें एक दिन की छुट्टी लेनी है। उसके बाद ग्राउंड, सिलेक्ट ग्राउंड में जो भी रीज़न है छुट्टी लेने का वो सिलेक्ट कर लेते हैं। मान लो आपको पर्सनल वर्क है तो पर्सनल वर्क को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट्स, आपने जो एप्लीकेशन लिख रखी है वो मोबाइल की गैलरी में है, इस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद हम मोबाइल गैलरी से कनेक्ट हो जाते हैं और अपनी एप्लीकेशन सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर ये एप्लीकेशन अपलोड हो चुकी है। उसके बाद यहाँ पर हम सबमिट कर देते हैं। सबमिट करते ही हमारी ये एप्लीकेशन सेंड हो जाएगी। इसको हम चेक स्टेटस में चेक भी कर सकते हैं और हम यहाँ से चेक भी कर सकते हैं हमारी कितनी छुट्टी बाकी बची है। इस एप्लीकेशन पर लीव लिस्ट से रिलेटेड सारी जानकारियाँ उपलब्ध हैं। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।